नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं भारत के शास्त्रीय नृत्यों के बारे में जानकारी दूंगा, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और देखिए सभी जो शास्त्रीय नृत्य हैं उनके जो स्टेट्स हैं यानी जो राज्य हैं उनको मैं मैप के माध्यम से आपको बता दूंगा, तो आप फिर इनको नहीं भूलेंगे। और शास्त्रीय नृत्यों के बारे में भी थोड़ी जानकारी दे दूंगा, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, ये भारत का मैप है और इसके जितने भी राज्य हैं उनको आप किस तरीके से पहचान सकते हो, इसके रिगार्डिंग मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो दे दिया था, तो आपने वो वीडियो ज़रूर से देख लिया होगा। तो चलिए चलते हैं, करते हैं शास्त्रीय नृत्यों के बारे में बात। तो देखिए आपके टोटल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं, आपके आठ हैं और संस्कृत मंत्रालय के अनुसार अगर माने तो आपके नौ शास्त्रीय नृत्य हैं। तो अगर पूछता है आपके कुल शास्त्रीय नृत्य कितने हैं तो आपके आठ हैं और संस्कृत मंत्रालय के अनुसार आपके जो नृत्य हैं वो आपके नौ हैं। ठीक है, तो सभी के बारे में बात कर लेते हैं, तो आप वीडियो में देखते रहिएगा, बने रहिएगा। देखिए चलिए चलते हैं नीचे और नीचे बताइएगा कि ये राज्य कौन सा है, ये राज्य बताइएगा ये राज्य कौन सा है। ठीक है, तो ये राज्य मैंने आपको बता दिया है, इसे बोलेंगे हम तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु, ये आपका तमिलनाडु है। ठीक है, अब तमिलनाडु में कौन सा शास्त्रीय नृत्य है, तो यहाँ पर है भरतनाट्यम, भरतनाट्यम नाट्यम। ठीक है, ये आपका भरतनाट्यम हो गया। तो भरतनाट्यम जो शास्त्रीय नृत्य है वो तमिलनाडु का है और नंबर वन पर यानी सबसे पहले यही शास्त्रीय नृत्य बना था। तो नंबर वन पे पहला शास्त्रीय नृत्य है भरतनाट्यम, जो कि है आपका तमिलनाडु में। सबसे नीचे चले जाओ, तमिलनाडु में आपको मिलेगा। यहाँ पे देखिए भसे याद कर लीजिए, ये आपका भाव है, ये फिक्स पैटर्न में आपका नृत्य चलते हैं, ये जितने भी शास्त्रीय नृत्य होते हैं। भाव के बाद आप राग देखिए, राग मतलब म्यूजिक हो गया, भाव मतलब आपका एक्सप्रेशंस हो गए, किस तरीके से आपको किया जाता है, और तमीस हो गया ताल आपका, ठीक है, यानी लय, और नाट्यम का मतलब होता है नृत्य। ठीक है, अब इसे और किस किस नाम से जाना जाता है तो वो भी जान लीजिएगा। पहले इसे बोलते हैं हम देखिए दासी अट्टम, ठीक है, ये दासी अट्टम के नाम से जाना जाता है, अग्नि अट्टम के नाम से जाना जाता है ये नृत्य अग्नि अट्टम, और एक जाना जाता है सादर अट्टम के नाम से। तो सीधा ये पूछ सकता है आपका कि सादर अट्टम किस नृत्य को बोलते हैं, तो वो आपका भरतनाट्यम नृत्य को बोलते हैं। अग्निअट्टम किसे बोलते हैं, भरतनाट्यम को। दासी अट्टम किसे बोलते हैं, तो आपके भरतनाट्यम को बोलते हैं। और इनकी जो नृत्यांगनाएं हैं वो हैं वो आपकी रुक्मिणी देवी अरुंडेल सबसे फेमस हैं ये, और ये आपकी पहली नृत्यका थी इनकी, इन्हें पद्म भूषण मिला था और ये राज्यसभा में ये आपकी एमपी थी यानी सांसद थी। तो इनके बारे में इतना याद रखिएगा और ये जो भरतनाट्यम है इसके बारे में इतना आप जरूर से याद रखिएगा। ठीक है, तो ये चीज़ और इसको किस तरीके से किया जाता है, इसकी क्या इसके जो आपके एक्सप्रेशंस होते हैं और आपका जो क्या ताल होते हैं इसके बारे में आपको बता दूँ थोड़ा। तो यहाँ पे ओम जो स्त्रियाँ होती हैं वो अपने हाथ से ओम बनाती हैं और इनका जो जितना भी आपका बॉडी का जो वेट होता है वो इनके पंजों पर होता है, ठीक है। तो ये आपका इसमें कुछ पोजीशन होती है। इसके बाद दूसरा जो नृत्य है वो आपका ये राज्य बताइएगा, दूसरा राज्य कौन सा है, इस राज्य के बारे में लिखिएगा, राज्य कौन सा है, तो ये आपका आंध्र प्रदेश है, ठीक है, आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का कौन सा शास्त्रीय नृत्य है लिखते जाइएगा, साथ साथ आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश का कौन सा शास्त्रीय नृत्य है। तो आंध्र प्रदेश का आपका है कौन सा शास्त्रीय नृत्य, तो पहले मैं यहाँ पे नंबर वन डाल दूँ, नंबर वन ये भरतनाट्यम हो गया, नंबर दो पे आपका आंध्र प्रदेश में हो गया, ठीक है, आंध्र प्रदेश में आपका कुचिपुड़ी हो गया, कुचिपुड़ी नृत्य, कुचिपुड़ी, ठीक है, ये कुचिपुड़ी नृत्य हो गया आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अब कुचिपुड़ी नृत्य में आपका जो पोजीशन होती है वो कैसी होती है, तो स्त्रियाँ अपने सर पर एक मटका रखती हैं, ठीक है, मटका रखा होता है, जैसे मान लीजिए सिर है तो सिर के ऊपर मटका रखा हुआ है। इसके बाद नीचे उनके पैरों पैरों पर पैर उनके रखे होते हैं एक थाल पर, किस पर, थाल पर, ठीक है, थाल पर रखे होते हैं। यहाँ पे ये मटका होता है, मटका, ठीक है, मटका होता है। और इसकी जो जो इससे संबंधित व्यक्ति हैं, पहले हैं यामिनी कृष्णमूर्ति जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हैं, और यामिनी कृष्णमूर्ति आपकी हैं भरतनाट्यम में भी हैं और यहाँ पर भी हैं, ठीक है। तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। और इनके जो जो करने वाले पर्सन्स होते हैं उनमें जो नाम है उनमें ज़्यादातर जो आपका नाम है वो आपको रेड्डी नाम से देखने के लिए मिल जाएगा, रेड्डी, ठीक है। यहाँ पे नायडू हो गया, रेड्डी हो गया, जैसे राजा रेड्डी, राधा रेड्डी, ठीक है। और यहाँ पे जो शोभा नायडू हो गया, ठीक है, पद्मजा रेड्डी, इस तरीके से जो इनके नाम हैं उसमें आपको नाम के लास्ट में रेड्डी देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको कुछ नाम इनके जरूर से याद रख लेने हैं। तो आपके यामिनी कृष्णमूर्ति हो गया, राजा रेड्डी हो गया, राधा रेड्डी हो गया, आपका रागिनी देवी हो गया, शोभा नायडू हो गया, इस तरीके से आपको जरूर से इनके नाम भी याद रखने हैं, जो इससे संबंधित जो पर्सन है उनको भी नाम आपको याद रखने हैं। तो ये आपका कुचिपुड़ी हो गया। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर तीसरे नृत्य के बारे में, ठीक है। तो तीसरे नंबर पे कौन सा आया, आया था, वो है आपका कथकली, ठीक है, कथकली। और ये राज्य कौन सा है, ये राज्य आप बताइएगा। तो ये राज्य आपका है केरला, केरला में कथकली। तो कथकली के बारे में जान लीजिएगा, ये जो कथकली नृत्य है वो दो नृत्यों से, दो चीज़ों से मिलकर बना है। ये आपका <laughs> कृष्णाट्यम से और जो रामानाट्यम है उनके दोनों से युग से बना हुआ है। तो यहाँ पे राम की, रावण की और आपका कृष्ण है, कंस है, उनके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। और यहाँ पे जो अच्छाई की बुराई पर जीत का ये आपका जो नृत्य है वो प्रतीक होता है। यहाँ पे जो अनिवार्य चीज होती है वो आपका मुकुट होता है, ठीक है, मुकुट होता है अनिवार्य रूप से।
ओके, और यहाँ पे रंगों की प्रधानता होती है, जैसे रंग आपका लाल रंग हो गया, ठीक है, लाल रंग हो गया, आपका हरा रंग हो गया और आपका यहाँ पे काला रंग हो गया। तीन रंगों का यहाँ पे यूज किया जाता है, काला रंग हो गया। तो यहाँ पे जो लाल रंग होता है वो दुष्ट लोगों के लिए होता है, हरा रंग आपका दिव्यता, शालीनता इसके लिए होता है, अच्छाई के लिए होता है, काला रंग आपका यहाँ पे राक्षसों के लिए होता है, ठीक है, बुराई के लिए आपका काला रंग होता है। तो इतना थोड़ा अपने दिमाग में रखिएगा। और इसको जो पुनर्जीवित करने वाले जो पर्सन थे वो थे आपके नारायण मेनन जी, ठीक है, तो उनका भी आपको नाम याद रखना है। और यहाँ पे और इससे के रिगार्डिंग जो भी नाम मिलेंगे उसमें आपको जैसे कृष्ण हो गया, ठीक है, तो कृष्ण के नाम से जो स्टार्टिंग होगी, जैसे आपका हो गया कृष्ण मेनन हो गया, ठीक है, कृष्णन कोहरी हो गया आपका, गोपीनाथ ये हो गया कृष्णन। इसके बाद आप देखेंगे तो आपको और भी नाम मिल जाएंगे, जैसे कि आपका हो गया कृष्ण नायर हो गया, ठीक है, और आपका यहाँ पे और देखेंगे तो यहाँ पे कृष्ण कृष्ण की देखने के लिए मिल गए। और जैसे आपका रीता गांगुली है, तो यहाँ पर आप गांगुली को अगर रिलेट करोगे तो यहाँ पे देखो कथकली हो गया, तो रीता गांगुली कथकली, इस तरीके से रिलेट कर लीजिएगा। तो इनके जितने भी नाम हैं वो आप किसी बुक से भी लिख सकते हो, सीधा आप लिख लीजिएगा इनके रिगार्डिंग जो नाम है जो उनको आप लिख सकते हो। तो ये तीसरा हो गया। नंबर चार पे कौन सा आता है उसके बारे में बात करते हैं। तो नंबर चार पे आपका मोहिनीअट्टम आता है, तो मोहिनीअट्टम आपका नंबर चार पे रहता है। तो मैं इसके फिर से लिखता हूँ, देखिए पहले नंबर पे आपका भरतनाट्यम, दूसरे नंबर पे आपका जो आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी हो गया, नंबर तीन पे आपका हो गया, सॉरी यहाँ से देखिए, नंबर तीन पे आपका कथकली हो गया, नंबर चार पे आपका हो गया मोहिनीअट्टम। तो नंबर चार पे मोहिनीअट्टम आपका नृत्य हो गया। मोहिनीअट्टम लिख लीजिए, मोहिनी अट्टम, ठीक है, मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम, ठीक है, ये मोहिनी अट्टम हो गया, नंबर चार पे है। तो मोहिनी अट्टम जो नृत्य है उस वो किस राज्य का है, तो केरला का है। और इसकी जो जो इसकी मदर ऑफ मोहिनी अट्टम है वो कल्याणी कुट्टी अम्मा है। और इनसे कौन-कौन रिलेटेड है मोहिनी अट्टम से, तो मोहिनी अट्टम से आपका श्रीदेवी हो गया, हेमा मालिनी हो गया, आपका जया प्रभा हो गया, इस तरीके से जो हैं वो आपके इससे रिलेटेड हैं महिलाएं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनकी जानकारी इनकी रख सकते हो, इनके रिगार्डिंग जो भी आपके इनसे रिलेटेड जो पर्सनस हैं उनका आप नाम याद रख सकते हो। इसके बाद आपका आ जाएगा यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए आपका उड़ीसा है। उड़ीसा में नंबर पाँच पे आता है ओडिसी, ओडिसी नृत्य। नंबर पाँच में नंबर पे ये जो किया गया था शामिल, उसे ओडिसी नृत्य को यहाँ पे किया गया था, ठीक है। तो ये आपका ओडिसी नृत्य हो गया। तो ओडिसी नृत्य जो आपका है वो किस राज्य का है, तो यहाँ पे ये उड़ीसा का है, क्योंकि यहाँ पे ये, ये उड़ीसा आपका है, तो उड़ीसा से है ये आपका। तो इसमें जो आपकी मुद्रा बनती है वो आपकी जो मुद्रा होती है वो त्रिभंगा टाइप की होती है, एस टाइप की तक की, एस टाइप जैसी होती है। जैसे इस तरीके से स्त्रियाँ मतलब आ, आ, अपने जो बॉडी होती है उसको इस तरीके से तीन तरीके से मोड़ लेती हैं। तो इस तरीके से आपका इसका होता है, इस त्रिभंगा टाइप में इसको किया जाता है, ठीक है। तो पहले ये जो नृत्य होता था वो आपका मंदिरों में होता था और ये जो आपका नृत्य है वो आपका पाँचवें नंबर का नृत्य है, ये उड़ीसा का नृत्य है। इसके रिगार्डिंग जितने भी आपके जो पर्सन्स हैं इससे रिलेटेड उनको भी आपको ज़रूर से याद रखना है। तो सबसे पहले जो कैंडिडेट्स हैं वो है केलुचरण महापात्रा, तो इनका नाम आपको याद रखना है। सोनल मानसिंह हो गए आपके, तो इन लोगों के नाम भी आपको लिख लेने हैं, ठीक है। तो आप ये किसी भी बुक से भी लिख सकते हो, सभी बुक्स में आपको इनके नाम देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका नंबर पाँच पे हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और फिर आगे के बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं सभी को नंबर देता चलूँ। देखिए ये भरतनाट्यम हो गया, तमिलनाडु का हो गया। ये आपका कुचिपुड़ी हो गया, कहाँ का हो गया ये कुचिपुड़ी? ये आपका आंध्र प्रदेश का हो गया। ये आपका कथकली हो गया, ये नंबर तीन पे। और नंबर चार पे हो गया आपका मोहिनीअट्टम, जो कि आपके दोनों कहाँ के हैं, केरल के हैं। यहाँ पे उड़ीसा में हो गया आपका ओडिसी नृत्य पर नंबर पाँच पे। और ये आपका क्या है तो साथियों ये आपका मणिपुर है, तो मणिपुर में आपका मणिपुरी नृत्य हो गया, मणिपुरी, ठीक है। ये आपका मणिपुरी नृत्य हो गया, मणिपुरी नृत्य हो गया। तो ये आपका छठे नंबर पे आ गया मणिपुरी नृत्य। इसके बाद जो नृत्य है उसके बारे में देखिए इस तरीके से याद करिएगा, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ठीक है, आपका ओडिसी, यहाँ पे आपका मणिपुरी। तो इस तरीके से आप याद करेंगे। राज्य आपको याद है तो राज्य लिखने की जरूरत नहीं है, और आपको ये देखते ही पता चल जाएगा, आप उन्हीं के अंदर लिख लीजिएगा, आपको सब चीज़ जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे ये आपका मोहिनीअट्टम हो, वो सॉरी ये, ये आपका मणिपुरी हो गया, क्योंकि ये मणिपुर है तो ये आपका मणिपुरी हो गया नृत्य, ठीक है। मणिपुरी जो आपका था वो आपका कितने नंबर पे था, तो छः नंबर पे मणिपुरी नृत्य है। और सात नंबर पे आपका यहाँ पे जो मिलेगा उत्तर पूरब का जो नृत्य है वो आपका कथक है। क्या है? कथक है, ठीक है। ये आपका उत्तर पूरब का हो गया। और जो आपका असम का जो नृत्य है वो आपका सत्रिया है, सत्रिया, ठीक है, सत्रिया, जो कि आपका नवीनतम नृत्य है, नंबर आठ नंबर पे आता है, ये नवीनतम नृत्य है आपका। तो इसको आप जरूर से याद रखिएगा, जो सत्रिया है वो आपका नवीनतम नृत्य है, ओके। अब यहाँ पे जो आपका छऊ नृत्य है जो नंबर नाइन पे आता है, जो संस्कृति मंत्रालय के अनुसार, वो कौन-कौन से राज्य का है, ठीक है। तो वो एकदम जो राज्य हैं वो आपके कैसे लगे हुए हैं, क्रम से लगे हुए हैं, तो आपको कोई भी दिक्कत लेने की इसमें ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से समझ सकते हो। जैसे ये उड़ीसा हो गया, ठीक है, ये झारखंड हो गया, ठीक है, उड़ीसा हो गया, ये झारखंड हो गया, नीचे वाला इधर का देखो ये उड़ीसा हो गया, ये झारखंड हो गया, उसके बाद ये आपका बिहार हो गया। तो इन सभी तीनों राज्यों को मिलाकर के आपका छऊ नृत्य बना हुआ है, जो कि आपका नंबर नाइन पे रहता है। तो इस तरीके से आप सभी नृत्यों को याद कर सकते हो। इनकी ज़्यादातर डिटेल जो है वो आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, इनको मैप के माध्यम से इस तरीके से आप देख सकते हो। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और इनके रिगार्डिंग जितने भी कैंडिडेट जो आपके पर्सन्स हैं इनसे रिलेटेड उनको ज़रूर आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। सभी नृत्यों से आप दो दो तीन तीन ज़रूर से आप याद रखिएगा, ताकि आपको एग्जाम में जब भी पूछे जाएँ तो आप आसानी से उनको बता सको। Okay, thank you.